नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। शुरुआत करते हैं प्रोग्राम की और आज हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं सपा बसपा गठबंधन को लेकर। जी हाँ, सपा बसपा का जो गठबंधन है, इन दोनों गठबंधन में कुछ खास नहीं अच्छा चल रहा है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपको हम बता दें कि जो गठबंधन है, ये गठबंधन क्या कमाल कर पाएगा दोबारा से, क्योंकि यूपी के जब यूपी में उपचुनाव हुए तो उस दौरान जिस तरह से सपा बसपा का जो गठबंधन था वो कमाल उसने किया था, लेकिन क्या दोबारा से ये जो, जो बुआ बबुआ की जोड़ी ये कमाल कर पाए कि लोकसभा चुनाव को लेकर भी बुआ बबुआ ने काफ़ी रणनीति बनाई है, तो क्या उनकी रणनीतियाँ कारगर साबित होगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बीते दिनों हमने इस पर एक प्रोग्राम किया था जिस पर बहुत सारे दर्शकों के कमेंट आए, बहुत सारे कमेंट ऐसे भी थे जिन्हें हम अपने प्रोग्राम में शामिल नहीं कर सकते, लेकिन जो कमेंट प्रोग्राम में शामिल करने लायक होते हैं वो हम करते भी हैं। जैसा कि हमारा खास प्रोग्राम, एक प्रोग्राम दर्शकों के नाम, इस प्रोग्राम के जरिए हम उन दर्शकों के कमेंट अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं जो दर्शक पॉजिटिव और अच्छा कमेंट्स करते हैं। तो देखिए, जैसे कि हम बात कर रहे हैं कमेंट्स की, तो हम कमेंट्स तो आपको बताएंगे ही दर्शकों ने क्या किया, लेकिन अब आ, अगर हम बात करते हैं अखिलेश और मायावती की, तो देखिए पहले ही देखने को मिला था कि akhilesh mayawati के बीच में भी अनबन देखने को मिल रही थी, दोनों साथ आने को न, नहीं दिख रहे थे, दोनों साथ नहीं आ रहे थे, मनमुटाव काफ़ी चलता था। लेकिन अब जिस तरह से कुछ समय पहले से देखने को मिला कि यूपी में उपचुनाव जब हुए उस दौरान सपा बसपा जब एक साथ आए, बुआ बबुआ जब एक साथ आए, जब कमाल उन्होंने किया, उस कमाल से कहीं ना कहीं दोनों को बड़ा फायदा हुआ और उसी बात को देखते हुए दोनों ने ही लोकसभा चुनाव को लेकर तैयार तैयारियां भी की। लेकिन यहाँ पर बात एक बड़ी यह है कि akhilesh yadav इन दिनों मुसीबतों में घिरे पड़े हैं। जी हाँ, देखिए akhilesh yadav चौतरफा तरीके से आ, आ, परेशानियों से घिरे हुए हैं, क्योंकि एक तरफ तो shivpal yadav, उनके चाचा shivpal yadav ने नई पार्टी बनाने का जो ऐलान किया है और साथ ही साथ ये भी कहा है कि यूपी की लोकसभा की 80 सीटों पर वो अपने कैंडिडेट उतारेंगे। अगर 80 सीटों पर वो अपने कैंडिडेट उतारते हैं तो इसका बड़ा फ़ायदा akhilesh yadav को आ, नहीं मिल पाएगा, इसका बड़ा फ़ायदा मिलेगा shivpal yadav को और नुकसान होगा akhilesh yadav का। दूसरी तरफ बीजेपी को भी इसका बड़ा फ़ायदा मिलेगा, यानी कि shivpal yadav जिस तरह से मैदान में उतरे हैं उसका बड़ा फ़ायदा उन्हें तो मिलेगा ही, साथ ही साथ बीजेपी को मिलेगा और वोट यहाँ पर बहुत कटेंगे। देखिए, क्योंकि जिस तरह से shivpal yadav की बात करते हैं, कोई नई खिलाड़ी नहीं है और shivpal yadav की बहुत अच्छी पैठ भी है, यूपी में बहुत अच्छी पहचान भी है और लोग उन्हें जानते भी हैं। तो ऐसे में shivpal yadav को इतनी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। और अगर हम बात करते हैं नई पार्टी की, तो जैसे कि आपको हम बता दें कि shivpal yadav ने कहा था समाजवादी पार्टी को बनाने में उन्होंने खून पसीना एक कर दिया था, दिन रात एक कर दी थी, तब जाकर उन पार्टी का गठन हुआ था। तो ऐसे में अगर आ, देखा जाए तो shivpal yadav जिस तरह से नई पार्टी बना रहे हैं तो शायद उतनी तकलीफ़ें shivpal yadav को नहीं होगी, क्योंकि shivpal yadav राजनीति के एक मजे हुए खिलाड़ी हैं और बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कैसे वोटरों को लुभाना है, कैसे किन रणनीतियों के तहत काम करना है और कैसे अपना प्लान तैयार करना है। तो ऐसे में देखिए जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि shivpal yadav को उतनी परेशानी तो नहीं होगी, लेकिन shivpal yadav जिस तरह की तैयारियां कर रहे हैं, जिस तरह की प्लानिंग कर रहे हैं, शायद उससे akhilesh yadav की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। और ऐसे में अगर देखिए अगर हम बात करते हैं मायावती की, तो मायावती तो अपना रास्ता साफ करते हुए चल रही हैं, लेकिन यहाँ पर अगर कोई फंस रहा है तो वो है akhilesh yadav, क्योंकि देखिए एक तरफ तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ akhilesh yadav पर निशाना साधने में लगे हैं, akhilesh yadav को रोकने में लगे हैं कि किसी भी तरीके से यूपी से वो आ, सीटें वो उतनी हासिल ना कर पाए आ, जितनी बीजेपी को करनी है, यानी कि अपने रास्ते का रोड़ा समझ रही है बीजेपी और अखिलेश को हटाने के लिए काम किया जा रहा है, अखिलेश को हटाने के लिए रणनीति बनाई जा रही है। और देखिए ऐसा भी देखने को मिला है कि अपने फ़ायदे के लिए शायद बीजेपी ने जो है आ, कह सकते हैं कि चंद्रशेखर जो कि भीम आर्मी के संस्थापक हैं उनको रिहा करवाया है वक्त से पहले। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं नज़र आ रही हैं, क्योंकि चंद्रशेखर की अगर हम बात करते हैं, अगर वो रिहा हुए हैं और अगर वो दलितों से वोट मांगते हैं, दलित वोट बैंक कहीं ना कहीं बीजेपी के खाते में आता है। तो यानी कि बीजेपी हर तरीके से कोशिश कर रही है कि मायावती अखिलेश को धूल चटाई जाए, लेकिन akhilesh yadav जिस तरह से काम कर रहे हैं और दूसरी तरफ मायावती भी काम कर रही है, तो पीछे हटने के मूड में नहीं। देखिए अगर हम यूपी की बात करते हैं, यूपी में अगर बीजेपी को अब की बार वो चीज़ें नहीं मिल पाई, अब की बार वो सीटें नहीं मिल पाई जितनी ज़रूरत है उनको, तो इस बार लोकसभा चुनाव में इसका सीधा असर देखने को मिलेगा और लोकसभा चुनाव में बीजेपी को बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि लोकसभा की सबसे बड़ी ज़्यादा सीटें जो है यूपी में है। और ऐसे में देखिए यूपी से जो टारगेट है बीजेपी का वो है सत्तर प्लस का टारगेट। तो क्या सत्तर प्लस का टारगेट बीजेपी पूरा कर पाएगी? खैर ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन मैं कमेंट की बात कर रहा था। पहला कमेंट विनोद कुमार यादव का लिखता है, लिखते हैं, वो लिखते हैं अखिलेश भैया संघर्ष करने का ये सही समय है। तो देखिए akhilesh yadav के समर्थक में लोग किस तरह से नजर आ रहे हैं। विनोद कुमार ने लिखा है अब जनता बदलाव चाह रही है, मोदी योगी से त्रस्त हो चुकी है। वहीं अजीत यादव लिखते हैं अखिलेश जी हम आपके साथ हैं।
रोहित यादव ने लिखा है, सपा बसपा गठबंधन देश को मजबूत करेगा और बड़ा बदलाव होगा। तो देखिए ऐसे में आ, कुछ सपा बसपा गठबंधन की बात करें तो कुछ akhilesh yadav का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन देखिए जैसे कि हम बात करें कमेंट्स के, हमने कमेंट्स पढ़कर आपको बताया लोग क्या कहना चाह रहे हैं, लोगों की क्या राय है, वो चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही है। लेकिन जैसा कि मैं बात कर रहा था यूपी की सियासत को लेकर, जिस तरह से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हर तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से akhilesh mayawati को पीछे छोड़ा जाए, akhilesh mayawati को पीछे रखा जाए, तो वहीं जिस तरह से akhilesh yadav अपने ही परिवार की मुश्किलों से उबर नहीं पा रहे हैं, जिस तरह से shivpal yadav कहीं ना कहीं akhilesh yadav के रास्ते का रोड़ा बन गए हैं। shivpal yadav ने जिस तरह से नई पार्टी बनाने की जो बात कही है, 80 सीटों पर कैंडिडेट उतारते हैं, तो देखिए अगर वोट काटते हैं तो उसका बड़ा फ़ायदा बीजेपी को होगा। तो कहीं ना कहीं अगर shivpal yadav बीजेपी से हाथ मिला लेते हैं या योगी आदित्यनाथ से हाथ मिलाते हैं तो सीटें जो है वो बीजेपी के खाते में चली जाएंगी। वहीं अगर हम बात करें चंद्रशेखर की, तो चंद्रशेखर को जिस तरह से आज़ाद करवाया गया और वो कहीं ना कहीं दलित वोट बैंक साध सकते हैं, दलितों को साध सकते हैं। वोट बैंक का लिहाज से अगर देखा जाए तो वो बड़ा फ़ायदा बीजेपी को पहुंचा सकते हैं। और देखिए बीते दिनों उन्होंने कहा था बसपा सुप्रीमो मायावती को कि वो उनकी बुआ हैं और उनके साथ हैं, और इस बात को देखते हुए बसपा सुप्रीमो मायावती ने फ़ौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि चंद्रशेखर से उनका कोई नाता नहीं है, हालांकि नाम नहीं लिया था। लेकिन यहाँ पर देखिए एक चीज़ें ये नज़र आई हैं कि उन्हें भी लग रहा था कि वोट के लिए जिस तरह से चंद्रशेखर ने बात कही है, और उनको भी लग रहा था कि अगर आ, वो इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करती हैं तो शायद बड़ा माहौल गर्मा सकता है। और जिस तरह से उन्होंने कहा भी था कि आजकल की राजनीति में लोग बहुत जल्दी बुआ और बहन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये चीज़ें राजनीति में चल रही है। तो देखिए बहुत सोच समझ कर काम मायावती भी कर रही हैं, उन्हें भी पता है कि कौन किसके फ़ायदे के लिए काम कर रहा है और किससे उनको नुकसान होगा। तो ऐसे में प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जिस तरीके की बात मायावती ने की थी, ये बहुत बड़ी बात है। क्योंकि अगर हम बात करें चंद्रशेखर की, चंद्रशेखर ने जब कहा था कि मायावती से उनका बड़ा संबंध है, मायावती उनकी बुआ है, पारिवारिक संबंध है, तो ऐसे में यूपी की जो राजनीति है वहाँ की जो हवा थी वो कुछ और ही चलने लगी थी। लेकिन जिस तरह से आखिरकार इन हवाओं को रोकते हुए मायावती ने जो बयान दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जो बात कही, उससे जो आ, सियासत का जो रुख था वो पलट गया और उसका मोड़ कुछ हो गया। तो ऐसे में देखिए राजनीति एक ऐसी चीज़ होती है, यहाँ पर वोट पाने के लिए नेता बहुत तरकीब लगाते हैं, एक से एक तरकीब तरकीबों का इस्तेमाल लगाते हैं, कैसे वोटर्स उनके पास आएंगे, कैसे वोटरों को लुभाया जाए, कैसे वोटरों को अपने पाले में किया जाए, तमाम तरीके की रणनीतियाँ वो अपनाते हैं। लेकिन इन रणनीतियों से उन्हें बहुत बड़ा फ़ायदा भी होता है। तो इसी बात को देखते हुए मायावती ने जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उन्होंने कहा कि इशारों इशारों में नाम नहीं लिया, इशारों इशारों में कहा कि जो लोग रिश्ता बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो बहुत गलत है और उनका किसी से कोई रिश्ता नहीं है। तो उन्हें भी पता था कि दलित वोट बैंक की चक्कर में कहीं ना कहीं चंद्रशेखर ने बात कही है, लेकिन यूपी की सियासत जिस तरह से चल रही है, यूपी में जो राजनीति चल रही है, ये बहुत हैरान कर देने वाली बात है। और shivpal yadav जिस तरीके से akhilesh yadav की रास्ते का रोड़ा बने हैं, तो क्या shivpal yadav की जो रणनीतियां हैं वो काम आएंगी और shivpal yadav की रणनीतियां से akhilesh yadav ध्वस्त हो जाएंगे? और देखिए, अगर हम बात करते हैं shivpal yadav की, तो shivpal yadav का कहना भी यही था कि सपा पार्टी को खून पसीने से बनाया, काफ़ी मेहनत की, लेकिन आज उसी पार्टी में उनकी इज्जत नहीं है, आज उनकी उसी पार्टी में हैसियत नहीं है। ये चीज़ें, ये सब चीज़ें देखकर जिस तरह से उन्हें झटका लगा था और इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने जिस तरह से नई पार्टी बनाने की बात कही, नई पार्टी बनाने का ऐलान किया, उससे कहीं ना कहीं एक बात तो ये निकल कर सामने आई है कि आ, जो आ, निकल कर जो सामने आई है वो यही है कि आ, जिस तरह की रणनीतियां बनाई जा रही हैं, जिस तरह से काम किया जा रहा है, ये वाकई में बहुत बड़ी बात है। क्योंकि राजनीति एक ऐसी चीज़ होती है, कब पासा पलट जाए अंदाज़ा नहीं होता और कुछ ऐसा ही देखने को भी मिला है। बहरहाल आज के इस प्रोग्राम में इतना ही। अगली बार आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।